बड़े दिनों बाद घर लौटकर अच्छा लगा, पर मेरे ख्यालों में तो अभी भी वही दृश्य घूम रहे थे जिन्हें मैं अपनी नंगी आंखों से देख कर आया था। और मेरे शरीर का दर्द तो ऐसे गायब हुआ जैसे किसी भैंस का काला तिल। फिर अचानक से मुझे याद आया कि यार जिस नेता के मैंने समोसे उस दिन लपेटे थे उसका कर्ज अदा करना तो रह ही गया। तब माँ जी ने बताया कि वोटिंग लिस्ट में तो किसी का नाम ही नहीं था। ये सुनकर मैं सदमे में चला गया और ढाई सौ साल पुरानी वाइन पीने लगा जिसे लोग रूह अफ़ज़ा कहते हैं। फिर मैं आता हूँ अपने खेत में ऑर्गेनिक खीरे देखने। दरअसल मुझे ये देखना था कि आखिर खीरे का पेड़ होता कैसा है। फिलहाल तो इसमें दो खीरे लगे हैं, बढ़िया है। अब मैं जैसे ही नहा के छत पे आया बारिश होने लगी। फिर मैंने करवाई इस दुनिया की सबसे महंगी हेड मसाज। चंपी के दौरान नींद आने ही वाली थी कि मुझे याद आया कि घर पे राजमा चावल बने। सफर में बाहर का खाना खा खा कर मैं पक चुका था, इसलिए घर का खाना बेस्ट, बाकी सब नेक्स्ट। शाम को मैं मेरे कुछ करीबियों को अपने सफर में हुई घटनाओं के बारे में बताता हूँ और इतने में ही मुझसे मिलने हबड़ू आ जाता है। ये मुझे देखकर इतना खुश होता है कि इसको होश ही नहीं है कि इसकी टोपी के ऊपर कॉकरोच बैठा है। क्या आपने देखा? हबड़ू ने तो अभी भी नहीं देखा।
है मुझसे कोई स्मार्ट, बताओ।